हेलो स्टूडेंट्स, आज की क्लास में हम पढ़ने जाएँगे प्रॉपर्टीज़ ऑफ वुड। लकड़ी के कौन-कौन से गुणधर्म होते हैं उसके बारे में थोड़ा सा जानकारी करते हैं। किसी भी काष्ठ के जो गुण होते हैं उसका निर्माण करने वाली कोशिकाओं की प्रकृति, व्यवस्था और प्रकार पर निर्भर करते हैं। तो काष्ठ के गुण किस पर डिपेंड करते हैं? कोशिकाओं की प्रकृति, व्यवस्था और प्रकार पर निर्भर करते हैं। और गुणों को हम दो भागों में बांट सकते हैं, फिजिकल प्रॉपर्टीज़ और केमिकल प्रॉपर्टीज़। अभी हम हमारे कोर्स में दिया है मैकेनिकल प्रॉपर्टीज़, जो कि होती हैं फिजिकल प्रॉपर्टीज़। तो फिजिकल प्रॉपर्टीज़ के लिए हम देखते हैं कि कौन-कौन सी इसमें मैकेनिकल एंड नॉन मैकेनिकल गुण पाए जाते हैं। तो सबसे पहले मैकेनिकल प्रॉपर्टीज़, फर्स्ट जो है कहलाता है स्ट्रेंथ, या हिंदी में बोलते हैं सामर्थ्य। सामर्थ्य का मतलब है जब विभिन्न प्रकार के बाह्य बलों को लकड़ी पर अप्लाई करते हैं तो काष्ठ कैसा व्यवहार प्रदर्शित करती है, उसको कहते हैं सामर्थ्य। सामर्थ्य को तीन या चार भागों में डिवाइड करेंगे तो हमको समझना आसान हो जाएगा। सबसे पहले कहलाता है सामर्थ्य के अंतर आता है सब पॉइंट उसका कंप्रेशन। कंप्रेशन होता है संदलन। अगर लकड़ी पर कोई भार या दाब लगाएँ तो वो बिना टूटे उसको सहन कर जाए, उसको बोलते हैं कंप्रेशन, है ना। अगर लकड़ी की कोई चीज़ है और उस पर अपन ने कुछ भारी सामान रख दिया तो वो उसको सहन कर ले बिना टूटे, उसको कहते हैं चूरा नहीं होना चाहिए उसका, मतलब चूर चूर नहीं होना चाहिए, है ना। और ये जो चीज़ें हैं ये हमारे जीवन पर भी लागू होती हैं। अगर ध्यान से आप देखिए, जब हमारे ऊपर ज़्यादा लोड आता है तो हमारा व्यवहार परिवर्तित हो जाता है, तो फिर हम बोलते हैं कि आ, वो आ, मुसीबत में घबरा जाता है, है ना। इस तरह से लकड़ी पर अगर अभी लकड़ी की बात करें तो कंप्रेशन या बाह्य बल लगाने पर लकड़ी चूरा नहीं होगी, वो मजबूत बनी रहेगी, उसको कहते हैं कंप्रेशन। दूसरा है टेंसाइल। टेंसाइल स्ट्रेंथ मतलब तनन, तनन सामर्थ्य। तनन का मतलब है अगर दो विपरीत बलों से खींचें लकड़ी को या तानें, दो तरफ से अगर हम उसको मोड़ के दबाएँ तो जो काष्ठ प्रतिरोध प्रदर्शित करती है उसको बोलते हैं तनन, तनने का गुण।
टूटती नहीं है, फिर भी दब जाती है दोनों तरफ से, ठीक है। तो ये हो गया टेंसाइल या तनन सामर्थ्य। तीसरा है शेयरिंग। शेयरिंग को बोलते हैं अपरूपण। इसमें क्या होता है, लकड़ी को जब चीरा जाता है तो उसके जो रेशे होते हैं उसको चीर कर जब हम अलग करते हैं तो जो बल प्रयुक्त किया जाता है उसके विरोध में जो क्षमता लकड़ी में पाई जाती है, लकड़ी को चीरते समय जब वो चिर रही होती है और वो जो विरोध करती है उस बल के प्रति, उसको बोलते हैं अपरूपण या शेयरिंग स्ट्रेंथ। आ गया समझ में? तो आपने गाँव में देखा होगा जब बड़े-बड़े लकड़ी के तने को कुल्हाड़ी से बीच में से दो करते हैं, उसको कहते हैं चीरना, चीर के अलग करना। वो है, वो बहुत मुश्किल से होती है। कोई कोई लकड़ी आसानी से हो जाती है और कोई कोई लकड़ी में बहुत बल लगाना पड़ता है। तो वो जो लकड़ी विरोध करती है तब बल की अधिकता करनी पड़ती है। तो ये हो गया चिरने का सामर्थ्य। चौथा है cross breaking strength. Cross breaking मतलब आड़ा खंडन, है ना। आड़ा खंडन मतलब जो बीम या बल्ली होती है, जो सीधा तना होता है, उसको उसमें बोलेंगे बॉटनिकल, उसमें उसको मोड़ने के लिए जो बल लगाया जाता है उसके प्रति काष्ठ की सामर्थ्य को बोलते हैं क्रॉस ब्रेकिंग, आड़ा खंडन सामर्थ्य। तो सामर्थ्य अलग-अलग तरीके से इंसान ने लकड़ी पर आजमाया है और उसको ये चार भागों में डाल दिया है। अब हम आते हैं दूसरा जो लकड़ी की मैकेनिकल प्रॉपर्टी है जो इम्पोर्टेंट है, वो है stiffness. Stiffness and elasticity. Stiffness कहते हैं दृढ़ता को और लचीलापन कहते हैं इलास्टिसिटी को। तो आकृति में परिवर्तन या विकृति वाले बलों के प्रति काष्ठ के प्रतिरोध की क्षमता को हम कड़ापन सामर्थ्य कहते हैं। कोई भी बाहर से बल लग रहा है उसके प्रतिरोध की, तो मतलब उसमें आकृति में हम परिवर्तन चाह रहे हैं और लकड़ी परिवर्तन होने नहीं दे रही है। तो काष्ठ की अस्थायी विकृति या आकृति परिवर्तन सहन करने की क्षमता जो होती है वो लचीलेपन के कारण होती है। अगर हम ये बल हटा लें तो लकड़ी अपनी वास्तविक आकृति में आ जाती है, उसको कहते हैं इलास्टिसिटी। जैसे किसी चीज़ को खींचो और छोड़ने पर वो वापस अपने ओरिजिनल पोजीशन में आ जाए। तो दृढ़ता और लचीलापन लकड़ी का एक बहुत बड़ा गुण है। उसके बाद आते हैं हम थर्ड, टफनेस। टफनेस बोलते हैं चरमलता या चिमड़पन। तो अगर हम निरंतर किसी लकड़ी पर हथौड़े की चोट करें या उस पर तेज झटके दें तो वो बिना टूटे और फटे सहन करने की क्षमता अगर दिखाती है तो उसको टफनेस कहते हैं। मतलब आपका हथौड़ा उछल के दूर चला जाएगा, लेकिन लकड़ी जो है वो आसानी से टूटती नहीं है। तो ये है टफनेस या चरमलता। उसके बाद है क्लीवेबिलिटी, उसको बोलते हैं विदलनता। क्लीवेबिलिटी में क्या होता है कि काष्ठ को वैसे तो इच्छानुसार काटा या चीरा जा सकता है, इसके आसानी से काटे या चीरे जाने की क्षमता को हम कहते हैं विदलनता। मतलब हम जैसा चाहते हैं लकड़ी वैसे अपने शेप में कट जाए, तभी तो हम फर्नीचर बना पाते हैं, तभी तो हम दरवाजे बना पाते हैं, लकड़ी को हम उसमें कार्विंग कर पाते हैं, उसमें आकृतियाँ बना पाते हैं। तो ये विदलनता भी ज़रूरी है, हमेशा विरोध ज़रूरी नहीं है। अब आते हैं हम कठोरता या हार्डनेस। अगली प्रॉपर्टी कठोरता कहलाती है। काष्ठ को रगड़ या खरोंच लगे और उसमें अगर कोई डेंट ना आए, अगर उसमें कोई परिवर्तन ना आए, तो वो लकड़ी की कठोरता कहलाती है। जैसे मान लीजिए आपके पास कोई लकड़ी की टेबल है और आपके हाथ से कोई चीज़ छूटकर उस पर गिर जाए और उस पर उसका कुछ ना बिगड़े, वो कहलाता है कठोरता। और कठोरता जो है वो डिपेंड करती है लकड़ी, अलग-अलग प्रकार की लकड़ी में अलग-अलग प्रकार की कठोरता पाई जाती है। तो ये उसको आप क्या बनाने वाले हैं लकड़ी से, उस चीज़ पर मतलब उसका इस्तेमाल डिपेंड करेगा। तो अगर काष्ठ को रगड़ लग जाए और वो उसमें कुछ अंतर ना आए तो अच्छी लकड़ी मानेंगे, जबकि हल्की जो काष्ठ होती है ना वो मामूली रगड़ से ख़राब हो जाती है। तो फिर वो जो अपन ने लकड़ी से जो भी आर्टिकल बनाया है उस वो ज़्यादा दिन तक टिकाऊ नहीं रहता। तो कठोरता बहुत ज़रूरी है। उसके अलावा फिर आते हैं हम फ्लेक्सिबिलिटी या कोमलता। कोमलता कैसे कि जिस तरह से हम चाह रहे हैं मोड़ना फर्नीचर बनाने के लिए, तो उस तरह से फिर वो मुड़ जाए, फ्लेक्सिबल हो। जैसे कि आपने देखा होगा बहुत सारी जो बांस की जो चीज़ें बनती हैं, बांस के जो मुड्डे बनते हैं, जो फर्नीचर बनते हैं, तो उसमें फ्लेक्सिबिलिटी होती है, वो टूटती तो नहीं है लेकिन मुड़ जाती है। तो वो डेकोरेटिव पीसेस बनाने के काम में आती है ऐसी लकड़ी। और लास्ट है पोरोसिटी। पोरोसिटी को कहते हैं रंध्रता। रंध्रता का क्या मतलब है? देखो, लकड़ी में होते हैं वेसल्स, और वेसल्स होते हैं मौसम के हिसाब से, कभी बड़ी होती हैं वेसल्स और कभी छोटी होती हैं, तो उससे डिपेंड करता है उसका पोर साइज़। तो पोरोसिटी इंपॉर्टेंट है लकड़ी में, और उसको हिंदी में कहते हैं सरंध्रता। अगर छोटे-छोटे पोर्स होते हैं तो लकड़ी स्मूथ होती है, आ, मतलब उसमें फाइननेस होती है, वो फाइन लकड़ी कहलाती है। और अगर उसमें बड़े-बड़े पोर होते हैं तो फिर लकड़ी जो है वो ऐसी हो जाती है, रफ रफ लगने लगती है छूने पर। तो ये है पोरोसिटी। और पोरोसिटी अगर ज़्यादा होगी सरंध्रता तो लकड़ी वेट में हल्की होती है, ज़्यादा छेद होते हैं, ज़्यादा हवा भरी होती है, लाइट वेट होती है पोर, पोर्स के कारण। तो पोर्स कौन देता है? वेसल्स या वाहिकाएं। अब हम आते हैं नॉन मैकेनिकल प्रॉपर्टीज़ हमको लकड़ी की पता होनी चाहिए। नॉन मैकेनिकल में एक तो होता है कि लकड़ी सूखी हो, उसमें आर्द्रता जो है अगर ज़्यादा होती है तो फिर जो भी हमने सामान बनाया है वो टेढ़ा मेढ़ा हो जाता है। तो सूखी लकड़ी होनी चाहिए हम अगर फर्नीचर बना रहे हैं। और आर्द्रता जो है वो सामान्यतः सैपवुड में अधिक होती है, जबकि हार्टवुड में नमी की मात्रा कम होती है, है ना। तो ये है इसका नॉन मैकेनिकल। उसके बाद हम आते हैं डेंसिटी पर। एक छोटा सा गुण है डेंसिटी। डेंसिटी भी जो है वो कोशिका पदार्थ की मात्रा पर निर्भर करता है। स्पेसिफिक डेंसिटी जो है वायु छिद्रों की उपस्थिति के कारण एक से कम होती है। सामान्यतः पॉइंट फाइव से कम स्पेसिफिक डेंसिटी वाली कास्ट हल्की मानी जाती है और पॉइंट फाइव से पॉइंट सेवन के मध्य भारी लकड़ी मानी जाती है और पॉइंट सेवन से अधिक वाली स्पेसिफिक ग्रेविटी वाली कास्ट कहलाती है भारी कास्ट। तो ये डेंसिटी किससे हो रही है? वायु छिद्रों की उपस्थिति के कारण होती है। उसके बाद हम आते हैं चिर स्थायित्व, जिसको हम बोलते हैं ड्यूरेबिलिटी।
ड्यूरेबिलिटी जो है वो मतलब कि आपने लकड़ी का कुछ सामान बनाया तो उस पर अटैक करते हैं माइक्रो ऑर्गेनिजम्स, जिसमें होता है फंगस, बैक्टीरिया, वायरस और दीमक। तो कीटों के प्रति काष्ठ की प्रतिरोधी क्षमता को हम ड्यूरेबिलिटी बोलते हैं। उस पर किसी चीज़ का असर नहीं होता। तो बढ़िया जो लकड़ी होती है, और ये जो ड्यूरेबिलिटी आती है ये आती है काष्ठ में उपस्थित तेल, टेनिन, रंजक आदि के कारण। तो लकड़ी में जो चीज़ें अंदर इकट्ठी हो जाती हैं, अन्य पदार्थ इकट्ठे हो जाते हैं, रेजिन है, टेनिन है, गोंद है, तेल है, टाइलोसिस बन गया, उसके कारण लकड़ी स्थायित्व शो करती है। अगर आप साउथ में घूमने जाएं तो वहाँ पर इतनी अच्छी क्वालिटी की लकड़ी है कि वहाँ के जो टेम्पल्स हैं या जो चर्च हैं या जो भी और म्यूज़ियम है, उसका फर्श और छत दोनों लकड़ी से बनाए हुए हैं और सालों पुराने हैं, तो वो अभी तक वहाँ पर चिरस्थायित्व शो कर रहे हैं। उसके बाद हम आते हैं सरफेस कैरेक्टर्स पर, सतह के गुण। लकड़ी की जो सरफेस होती है उसमें बहुत सारी चीज़ें होती हैं जिसकी वजह से हम उसकी तरफ अट्रैक्ट होते हैं, और इन सरफेस कैरेक्टर्स या सतही गुण में सबसे पहला है ब्राइटनेस। अगर लकड़ी प्रकाश परिवर्तन क्षमता को दर्शा रही है तो वो चमकदार दिखाई दिखाई देगी, और चमकदार लकड़ी हम लेना पसंद करेंगे अपने घर में लगाने के लिए। अगर उसमें चमक नहीं हो तो फिर वो उस पर पॉलिश करनी पड़ती है, तो अगर ऑलरेडी चमकदार है तो वो हमारी पहली पसंद होगी। तो ब्राइटनेस जो है वो लकड़ी का गुण है, चमक। दूसरा है कलर, रंग। काष्ठ में उपस्थित रंजक या टैनिन आदि के कारण इसका रंग अलग-अलग होता है। कोई लकड़ी पीले रंग की होती है, कोई भूरे रंग की होती है, कोई बहुत कालापन भूरा लिए हुए होती है, और लाइट कलर भी होता है, क्रीम कलर होता है। तो जो कलर है उस वो भी हमारी पसंद के अनुरूप हम उसको सेलेक्ट करते हैं लकड़ी को। और इसमें जो रंग है वो और रस्ट रस काष्ठ मतलब सैपवुड और हार्टवुड में अंतर कलर के कारण ही समझ में आता है तने को काटने पर। तो सैपवुड होता है लाइट इन कलर, हार्टवुड होता है डार्क इन कलर। तो कलर बहुत इम्पॉर्टेंट है। उसके बाद आते हैं हम स्मेल पर, गंध। काष्ठ में अलग-अलग लकड़ियों में अलग-अलग वा, वाष्पशील तेलों के कारण स्पेसिफिक गंध होती है। गंध के कारण उन्हें हम आसानी से पहचान सकते हैं कि ये आम की लकड़ी है, नीम की लकड़ी है, कि ये सागवान की लकड़ी है, कि ये चीड़ की लकड़ी है। तो अलग-अलग वाष्पशील तेल पौधों में अलग-अलग स्मेल प्रदान करते हैं। उसके बाद हम आते हैं ग्रेन पर, जिसको बोलते हैं काष्ठ रेखा। जो फिगर और ग्रेन है वो लकड़ी को खूबसूरती प्रदान करते हैं, डिज़ाइनिंग देते हैं उसमें। तो ग्रेन में जो कोशिकाएँ जो वुड में होती हैं उसका अरेंजमेंट ग्रेन कहलाता है। जब काष्ठ रेशे अक्ष के समानांतर होते हैं तो उसे बोलते हैं सीधे ग्रेन वाली काष्ठ। इसके विपरीत अगर रेशे सर्पिल विन्यासित होंगे तो उसको हम सर्पिल ग्रेन काष्ठ कहते हैं। और जब दो रेशे विपरीत सर्पिल क्रम में हों तो उसको अंतर्ग्रंथित ग्रेन काष्ठ कहते हैं। तो ग्रेन से डिज़ाइन बनता है और ग्रेन से विभिन्न यांत्रिक गुणों का निर्धारण भी होता है। तो ये ग्रेन किसके कारण आए? जो कोशिकाएँ वुड को बना रही हैं उनका अरेंजमेंट। उसके बाद हम आते हैं फिगर पर। फिगर या आकृतियाँ जो होती हैं वो काष्ठ की वृद्धि वलय और रश्मियाँ उनकी सतह पर विभिन्न आकृतियाँ प्रदान करती हैं। मतलब काष्ठ की वृद्धि वलय, ग्रोथ रिंग्स और मेडुलरी रेज, ये सरफेस पर आकृतियाँ प्रदान करती हैं और ये लकड़ी को सजावटी गुण प्रदान करती हैं। तो आप अगर सजावट के लिए लकड़ी सेलेक्ट कर रहे हैं तो फिर आपको ग्रेन देखना पड़ेगा, सॉरी फिगर्स देखने पड़ेंगे कि लकड़ी में किस तरह का डिज़ाइनिंग बन रहा है। तो ये हो गए कुछ mechanical and non mechanical properties. कभी-कभी सिंपल क्वेश्चन आ जाता है कि write a note on properties of wood. कभी-कभी क्वेश्चन आता है write a short note on mechanical properties of wood. तो ये आपको पता होना चाहिए। उसके बाद जो वुड से संबंधित एक बहुत छोटी और इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो है सीजनिंग ऑफ वुड। सीजनिंग क्या होता है कि काष्ठ में सामान्यतः जो मॉइस्चर की मात्रा होती है वो होती है 40 टू 80 परसेंट तक। अगर हमें कुछ टिकाऊ चीज़ बनानी है लकड़ी में को यूज़ करके तो फिर हमें उसमें से मॉइस्चर हटाना पड़ेगा, क्योंकि काष्ठ को सुखाए बिना अगर हम कोई चीज़ सामान बनाएंगे तो फिर वो टिकाऊ नहीं बनेगा। तो सीजनिंग मतलब स्ट्रेंथ बनाने की प्रक्रिया, हिंदी में बोलते हैं काष्ठ संशोषण, मतलब स्ट्रेंथ बनाने बढ़ाने की प्रक्रिया। ये दो तरह से की जाती है। पहला है एयर सीजनिंग, जिसको बोलते हैं वायु संशोषण, हवा के द्वारा। इसमें क्या होता है कि हवा में लकड़ी को काट के पटक दिया जाता है और अपने आप नमी धीरे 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 उड़ती रहती है और फिर भी कितना भी दिन लकड़ी को हम छोड़ दें वातावरण में, खुली धूप में, फिर भी बाद में क्या होता है, 12 से 20 प्रतिशत तक कम से कम वो उसमें नमी रह ही जाती है। तो ये क्रिया और धीमी भी बहुत है, तो बहुत समय लगता है और फिर भी पूरी तरह से नमी निकलती नहीं है। तो इसलिए ये ओपन एयर वहाँ करते हैं जब हमें लकड़ी का कुछ औजार बनाने हों और ज़्यादा मतलब उसको लंबे कई वर्षों तक टिका के नहीं रखना हो, जैसे कि गैंती है, फावड़ा है, इसके डंडे बनाते हैं खेतों में काम करने के लिए, तो ये फिर बदलता रहता है, जैसे ख़राब हो गया तो फिर उसको दूसरे में लगा दिया। तो ऐसी जो आपका रिक्वायरमेंट है उसके हिसाब से सीजनिंग का ध्यान दिया जाता है। दूसरा है भट्टी में संशोषण करना, मतलब भट्टी में जब हम डाल के करेंगे तो इस विधि में काष्ठ का कृत्रिम संशोषण किया जाता है। मतलब इस बड़े-बड़े लॉग्स या जो लट्ठे होते हैं, तने जो होते हैं, उसको स्टीम हीटेड चैम्बर में रखा जाता है भट्टियों में, क्लिन में, और फिर इन प्रकोष्ठ में शुष्क वायु प्रवाहित की जाती है। तो इस प्रक्रिया में काष्ठ की नमी 4 से 12 प्रतिशत तक हो जाने तक इसको भट्टी में रखा जाता है। मतलब बहुत कम मात्रा में नमी को न्यून स्तर तक ले आते हैं। इसमें समय तो कम लगता है, लेकिन ये विधि बहुत महँगी होती है और जल्दी से हो जाता है ये, तो महँगी है, जल्दी हो जाती है और इसकी नमी की मात्रा 4 से 12 प्रतिशत तक ही सिमट जाती है। तो फिर ये जो लकड़ी है वो ऐसी चीज़ें बनाने के काम आती है जो टिकें, सालों साल टिकें। तो ये है सीजनिंग या काष्ठ संशोषण। इसके बारे में भी कभी-कभी शॉर्ट नोट आ जाता है, एक दो नंबर का क्वेश्चन। तो ये आपके कोर्स को थोड़ा सा इसमें एक रीडिंग लगाएँगे और अच्छे से इन पॉइंट्स को आपको याद रखना है। आ, मेरे ख्याल से समझ में आ गया होगा मैं can properties of wood. Thank you.